तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक फर्राटा फ़ैन आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमिंग कर रहा है, लाइट भी आ रही है सीरीज में, लेकिन ये चल नहीं रहा है, हल्की हमिंग कर रहा है, हाथ से घुमा रहे हैं तो भी नहीं चल रहा है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या कमी है, किस वजह से आप इसको मतलब ये दिक्कत आती है, तो किस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं, इसके बारे में पूरी डिटेल से वीडियो में है और पूरा बारीकी से मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। अधिकतर जो एल्यूमिनियम के सीलिंग फ़ैन होते हैं या फिर टेबल फ़ैन होते हैं या फ्लैशर फ़ैन होते हैं, कोई भी फ़ैन होता है, तो साल दो साल बाद ये दिक्कत उसमें आती है। लेकिन बिना वाइंडिंग के आप इसको कैसे सही कर सकते हैं, इसके लिए ये वीडियो पूरा देखें। चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारे पास ये किट वाला फर्राटा फ़ैन है और इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चल नहीं रहा है। जैसे हम इसकी तार सीरीज में लगा रहे हैं तो इतनी सीरीज इसमें आ रही है और हल्की सी मतलब हमिंग हो रही है इसमें, लेकिन ये घूम नहीं रहा है। तो हम इसकी वायर चेक करेंगे, इसमें जो चार तार निकले हैं इनको सीरीज से चेक करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये तार खोल लिए हैं। जब हम इसकी तार चेक कर रहे हैं तो इसमें ब्लैक वायर बोल रही है, यानी कि स्टार्टिंग बोल रही है, रनिंग नहीं बोल रही है। तो इसको सही करने के लिए हम क्या करेंगे, इसके पीछे का ढक्कन खोल लेंगे और ढक्कन खोलने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसमें कहाँ पर क्या कमी है, किस वजह से दिक्कत आती है। अधिकतर ये प्रॉब्लम एल्यूमिनियम के जो फ़ैन होते हैं वो कोई भी हो सकता है, उनमें ये प्रॉब्लम आती है, चाहे वो सीलिंग फ़ैन है, टेबल फ़ैन है, फ्लैशर फ़ैन है या फिर फर्राटा फ़ैन है। एल्यूमिनियम का है तो उसमें ये दिक्कत ज़रूर आती है। तो यहाँ से हम क्या है कि इसके जो कनेक्शन हैं इनको खोलेंगे और केयरफुली खोलेंगे कि वाइंडिंग के तार ना कटें। वाइंडिंग के तार का आपको ध्यान रखना है और इसमें ये तार दोबारा से आपको मतलब खोल कर लगाने होते हैं। अधिकतर यहाँ से क्या है, इसमें कार्बन आ जाता है और कार्बन की वजह से ये दिक्कत हमें होती है। तो यहाँ पर मैंने इसके तार निकाल लिए हैं। जब मैंने इसके तार निकाले तो एक वायर था जो मुझे इसमें कार्बन से गला हुआ मिला, रेड वाला। तो आपको क्या करना है, चारों तारों को दोबारा से निकालें तो अच्छा होगा। अगर आप एक को निकालते हैं तो चल तो जाएगा, लेकिन कुछ टाइम बाद दूसरे में कार्बन आने की संभावना होती है। इस पर आप कोई ग्रीस वगैरह, जेल वगैरह लगाएं ताकि इस पर कार्बन कम आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसमें दोबारा से लीड लगा के निकाल दिए हैं और इसको हम फिट करेंगे। सिर्फ एक तार था जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमें आई थी और इसको हम वापस फिट करेंगे और फिर चला कर देखेंगे और इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें, जब आपने खोल लिया तो इसमें ऑयल वगैरह ज़रूर डालें, क्योंकि जब बुश सूख जाता है तो ये आवाज़ करने लगता है, तो उससे भी इसकी मोटर हीट होने लगती है, क्योंकि इससे टाइट चलेगा, टाइट चलेगा तो मोटर पे लोड आएगा, तो उससे इसकी मोटर पे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल वगैरह डाल के आप फिट करें, स्टेड लगा दें और स्टेड को टाइट कस दें। और टाइट कसने के बाद आपको क्या करना है, इसको ये देखें बिल्कुल फ्री होना चाहिए और बराबर कसें सारे पेचों को। टाइट करने के बाद फिर हम इसका कनेक्शन करेंगे और आपको चलाकर भी इसको बताएंगे कि किस तरीके से, मतलब सीरीज में भी ये चलेगा और डायरेक्ट भी हम इसको चलाकर आपको दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखें हमने इसके स्टेड लगा दिए हैं और स्टेड को अच्छे से कस देना है आपको। और कसने के बाद यहाँ पर हम इसकी पंखड़ी लगाएंगे और आपको चलाकर दिखाएंगे। तो यहाँ पर हमने इसकी पंखड़ी लगा दी है, कंडेंसर लगा दिए हैं, कनेक्शन भी इसका कर दिया है। सबसे पहले हम सीरीज़ में चलाएंगे और फिर आपको इसको डायरेक्ट चलाकर दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देखें अभी कनेक्शन मैंने इसके कर दिए हैं, जैसे नॉर्मल चार तार के कनेक्शन होते हैं सेम उसी तरीके से कनेक्शन किया है। और अभी मैं इसको सीरीज़ में लगाऊंगा, ये देखें सीरीज़ में लगा हुआ है। और सीरीज़ में लगने के बाद ये देखो स्पीड कम आई है इसमें। अब क्या है, अब मैं इसको डायरेक्ट लगाऊंगा। डायरेक्ट जैसे ही इसको लगाऊंगा तो इसकी स्पीड देखना आप कितनी तेज़ ये चलेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये, ये देखें इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। कोई भी सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें, हम उसका रिप्लाई देंगे और इसी तरह की वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। अधिकतर क्या होता है कि एल्यूमिनियम की जो वाइंडिंग होती है उसके जो ज्वाइंट है उन पर आ, मतलब कार्बन आ जाता है और एल्यूमिनियम होता है कि धीरे धीरे वो गल जाता है वहाँ से, जिसकी वजह से ये दिक्कत हमें आती है। तो उम्मीद करूँगा आपको समझ में आया होगा। इस तरीके से आप इसके लीड निकाल कर चला सकते हैं एल्यूमिनियम की वाइंडिंग में। अधिकतर ये फॉल्ट होता है या फिर पानी के कुछ छींटे वगैरह जाने से वहाँ से गल जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर करें, हम उसका रिप्लाई देंगे और इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।